Hello everyone, welcome to Anjana Ashi kitchen. आज हम बहुत ही टेस्टी सा रेसिपी बनाने जा रहे हैं, जो एक बार आप खाएँगे तो बार बार बनाने का मन करेगा। चलिए इसे बना लें।
तो फ्रेंड्स, आज हम Bharwa Masala Baingan बनाने जा रहे हैं। बहुत टेस्टी बनता है और एक बार इसे आप बनाएँगे तो बार बार बना के खाने का मन करेगा। ये आप roti के साथ, पराठे के साथ, दाल चावल के साथ, किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। आपके घर गेस्ट आने वाले हैं, आप इसे पहले से बना के रख सकते हैं। बहुत आसान है बनाना। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें। तो चलिए इसे बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने कुछ इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। इस तरह से आधा के जी हमने बैंगन लिया है, बिल्कुल फ्रेश, धो के पोंछ के ले लिए हैं और इसे अब हम दिखाते हैं कि कैसे इसे बनाना है। तो चलिए पहले मसाले देख लेते हैं। तो मसाले में हमने तीन टमाटर को प्योरी बना के रख लिया है और तीन प्याज हमने लिया है मीडियम साइज़ का। ये दोनों तीन तीन लिए हैं। और ये देखिए लहसुन अदरक का पेस्ट लिए हैं और हींग है, गरम मसाला है, धनिया पाउडर है और जीरा पाउडर है। और ये मिर्च पाउडर है, ये है लेमन जूस और ये जीरा है, मेथी है छौंक के लिए और ये हल्दी है। इतने ही इंग्रेडिएंट्स से इसे हमें बनाना है। तो सबसे पहले हम इसे कैसे काटना है वो हम आपको दिखाते हैं। तो इसके साइड के जो पेटल्स हैं इसको हमको हटा देने हैं, क्योंकि इसमें भी कभी-कभी कीड़े होते हैं, तो इसे ज़रूर चेक करें। उसके बाद फिर हम इसे आपको दिखाते हैं कैसे इसे इस तरह से स्लिट करना है। और इसे स्लिट करके हम देखेंगे कि इसमें कीड़े लगे हैं कि नहीं। इसे हम चेक भी कर लेंगे और इस तरह से इसमें मसाला भी भरने में आसानी होगा। नीचे जुड़ा रहेगा, ऊपर से स्लिट कर देंगे। इस तरह से चार भाग करेंगे इसे और नीचे से जुड़ा रहेगा। उसके ऊपर सिर वाला भाग भी थोड़ा सा छोटा कर देंगे काट के, ताकि अलटने पलटने में आसानी रहे, स्पेस कम घेरेगा ये। तो इस तरह से देखिए हमने सारे बैंगन को काट के देख लिया है। और अब हम मसाला तैयार कर लेते हैं। एक बोल लेंगे, इस बोल में सबसे पहले हम लेंगे गरम मसाला एक टेबल स्पून और धनिया पाउडर दो टेबल स्पून, जीरा पाउडर एक टेबल स्पून और मिर्च पाउडर एक स्पून। और ये देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट एक टेबल स्पून हमने डाल दिया और नमक हाफ स्पून। नमक टेस्ट के अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और हल्दी पाउडर एक टीस्पून। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हम इसमें लेमन जूस डालेंगे ताकि जो है इससे खट्टा हो। एक टेबल स्पून हमने लेमन जूस डाल दिया। अगर लेमन जूस नहीं हो तो आप इसमें खटाई पाउडर भी डाल सकते हैं खट्टे के लिए। तो इस तरह से हमने सारे को मिक्स कर लिया है। अभी इसको हमको थोड़ा सा पानी मिला के और गीला करना है। तो एक टेबल स्पून हमने इसमें डाल दिया है पानी, क्योंकि ये थोड़ा सा अभी सोख के और गाढ़ा हो जाएगा। एक स्पून हमने और डाल दिया। तो कुल हमने इसमें दो टेबल स्पून पानी डाल दिया है। इससे जो है थोड़ी देर में मसाला अच्छे से फूल के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, इस तरह से हमको बैगन में स्पून की सहायता से भर लेना है। इस तरह से दोनों साइड में भर लेना है। भर करके हम फिर इसे पहले हाफ़ फ्राई करेंगे, पूरा नहीं पकाएँगे, ऑयल में आधा पकने तक हम इसे फ्राई करेंगे। उसके बाद फिर मसाला तैयार करेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने सारे बैंगन को भर के तैयार कर लिया है। ये हमारा बैंगन तैयार हो गया है। जो बचे मसाले हैं वो हम छौंक में डाल देंगे। तो एक पैन लिया हमने, इसमें तीन टेबल स्पून हमने ऑयल डाल दिया है। और अब इसमें जब ऑयल हीट हो जाए, मीडियम हीट पे ही हम इसमें सारे बैंगन को सेट कर देंगे और इसे अलट पलट के मीडियम फ्लेम पे सेक लेंगे। सेलो फ्राई करना हमको इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा हमको इसे रोस्ट करना है। हाफ़ यहाँ पक जाएगा और हाफ़ जब हम मसाला के साथ पकाएँगे फिर वहाँ पक जाएगा। तो इस तरह से देखिए हमने अलट पलट के इसे अच्छे से सेक लिया है और अब गैस बंद कर देंगे। अब चलते हैं दूसरा पैन रखते हैं। दूसरे पैन में भी हम ऑयल डाल देंगे। तीन टेबल स्पून हमने इसमें भी ऑयल डाल दिया है। तीन से चार टेबल स्पून इसमें डालना है ऑयल। और अब इसमें हमने छौंक के लिए जीरा डाल दिया, मेथी डाल दिया। सबसे पहले हमने मेथी डाला, फिर जीरा डाला और अब इसमें हम डालेंगे, देखिए जब ये अच्छे से हो जाएगा सौते, फिर हम इसमें डालेंगे हींग। दो पिंच हमने हींग डाला है। हींग से फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है और पाच्य भी होता है। और अब हम इसमें हल्दी पाउडर डाल दिए। हल्दी पाउडर ऑयल में डालने से कलर बहुत अच्छा आता है। हमने मसाले में भी हल्दी डाला, इसलिए इसमें हमने हाफ़ टी स्पून हल्दी डाला। और अब हमने एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल दिया। ये हल्का सा पक जाएगा, फिर हम इसमें प्याज डालेंगे। ये देखिए जो हमने तीन प्याज का प्योरी बना के रखा था उसे डाल दिया और इन सबों को अच्छे से भून के हमें रोस्ट करना है। फिर हम इसमें टमाटर डालेंगे। ये देखिए हल्का सा दो मिनट इसे पका लिए हैं प्याज को, कच्चापन इसका ख़त्म हो गया है। अब हम इसमें टमाटर की प्योरी डाल दिए हैं। ये टमाटर फ्रेश है, आप चाहें तो प्योरी भी यहाँ डाल सकते हैं। और अब जो बचा हुआ मसाला था वो हम इसमें डाल देंगे। सबको अच्छे से पकाएंगे। ऑयल रिलीज़ होने तक हमें इसे पकाना है। स्लो टू मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक इसे हमें पकाना है। फिर इसमें हम बैंगन शिफ्ट कर देंगे। और नमक हमने मसाले में भी डाला, इसलिए नमक इसमें हमने हाफ़ स्पून डाला, हाफ़ टी स्पून। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हम ढक करके दो मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं। तो ये देखिए हमने तीन चार मिर्च को स्लिट करके डाल दिया है, इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। और देखिए ग्रेवी पक चुकी है, काफ़ी अच्छे से मसाला पक गया है। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने बैगन तैयार किया था सेलो फ्राई करके वो, इसका ऑयल भी इसमें हम अच्छे से निकाल के डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने दो टेबल स्पून पानी डाला था मसाला भूनते समय।
वो वीडियो में नहीं आ पाया है, तो आप इसमें डाल सकते हैं ताकि अच्छे से मसाला इसमें लपट जाए बैगन में। तो इस तरह से देखिए स्लो फ्लेम पे हम बैगन को ढक के पका लेंगे। बैगन मसाले के साथ पक के इस तरह से हल्का गीला हो गया है। अगर आप चाहें तो इसमें और भी पानी डाल सकते हैं। अगर थोड़ा ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो थोड़ा पानी आप इसमें दो चार टेबल स्पून और डाल सकते हैं। हमने सूखा वाला बनाया इसलिए हमने बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डाला है। बस मसाला भुनते समय हमने दो टेबल स्पून पानी डाला था। इसे ढक करके फिर दो मिनट के लिए पकाएँगे। पाँच से सात मिनट लग जाता है इसे पकाने में। बहुत आसान है बनाना फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बनाइए। ये मसाला बैंगन बिल्कुल यूनिक रेसिपी है, एक बार बनाएँगे तो उंगलियाँ चाट चाट के खाएँगे। तो ये देखिए हमारा मसाला बैंगन बन के तैयार हो गया है। अब इसे एक बार ऐसे पलट देंगे। बहुत स्लो तरीके से पलटना है, नहीं तो ये टूट जाएँगे। इस तरह से धीरे धीरे सारे को हमने पलट लिया। देखिए ऑयल भी रिलीज़ हो गया साइड साइड से। आप ऊपर से धनिया की पत्ती से गार्निश कर देंगे। ये हमारा मसाला बैंगन बन के तैयार हो गया है। कलौंजी तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन एक बार इस तरह से मसाला बैंगन बना के देखिए, ये बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो रेसिपी यदि अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और हमारे वीडियोस को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें। साइड में बेल आइकन होता है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम डालें आप तक पहुंचता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।